परिचय राधा क्या कर रही हो? वाँ, ये तो बहुत संदर है, तुमने इसे कैसे बनाया? मैंने इसे प्रकार और पेंसिल की सहायता से बनाया लेकिन क्या इस वृत को बनाने के लिए हमें सचमुझ प्रकार और पेंसिल की आवशक्ता पढ़ती है? हाँ, एकदम सही आकरती बनाने के लिए हमें इन सभी रेखा गणती उपकरणों की आवशक्ता पढ़ती है क्या तुम इस कोण को देख सकती हो? हाँ, ये तीस अंश का कोण है मैंने इसे प्रकार और स्केल की सायता से बनाया है लेकिन कैसे? मैं भी ये सीखना जाती हूँ मेरे साथा, मैं तुम्हें सिखाती हूँ इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे एक दिये गए कोण को दिभाजित करना एक दिये गए रेखा खंड के लंबर्दक की रचना करना साथ अंश इत्यादी का कोण बनाना दिये गए आधार, एक आधार कोण तथा अन्य दो भुजाओं के योग से तिर्भुज की रचना करना दिये गए परिमाप और दो आधार कोणों की साहता से तिर्भुज की रचना करना एक तिर्भुज की रचना करना जिसमें परिमाप और दो आधार कोण दिये हों परिभाशा रेखा गणित में रचना से तातपर्रे आकरितियों, कुणों और रेखाओं को सही सही बनाने से है इन्हें हम परकार अन्शांकित पट्री और पैंसिल की साहता से बना सकते हैं कुछ रचनाओं में जहां माप लेनी की भी आवशक्ता होती है हम अन्शांकित पट्री और चांदा का भी प्रयोग कर सकते हैं एक दिये गए कौण का समद्वी भाजक मित्रो, हम वृत्थ, एक दिये गए रेखाखंड का लंबार्धक और तीस अंश और पैंतालिस अंश के कौण बनाना जानते हैं अब हमें एक दिये गए कौण का समद्वी भाजक बनाना सीखेंगे माना की कोई कौण A, B, C है अब हमें इस कौण का समद्वी भाजक बनाना है सबसे पहले हम B को केंद्र मान कर किसी भी त्रिज्या का कोई चाप लगाएंगे जो B, A और B, C किरणों को क्रमशा E और D पर प्रतिछे दित करेगा फिर D को केंद्र मान कर D, E की आधी लंबाई से अधिक की त्रिज्या लेकर हम एक चाप लगाएंगे ठीक इसी तरह E को केंद्र मान कर D, E की आधी लंबाई से अधिक की त्रिज्या लेकर हम एक और चाप लगाएंगे जो पहले चाप को F पर प्रतिछे दित करेगा अब हम किरण B, F खींचेंगे यही किरण B, F कोण A, B, C की समद्री भाजक है हम कैसे कह सकते हैं कि B, F एक कूण समद्री भाजक है चलिए इसे सिद्ध करते हैं D, F और E, F को मिला दीजिए अब तिरभजों B, E, F और B, D, F में B, E बराबर B, D क्योंकि यह एक ही चाप की त्रिज्या है E, F बराबर D, F क्योंकि यह भी बराबर द्रिज्या की चाप है B, F बराबर B, F जो की दोनों में है इसलिए S, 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 समरूपता नियम के नुसार तिरभज B, E, F सरवांग सम है तिरभज B, D, F के जिससे हमें कूण E, B, F बराबर कूण D, B, F प्राप्त होता है इसलिए B, F एक कौण दूइभाजक है दिये गए रेखा खंड का लंबार धक अब हम एक दिये गए रेखा खंड के लंबार धक की रचना करना सीखेंगे एक रेखा खंड A, B है हम इसके लंबार धक की रचना करना चाहते हैं रचना के चरण सबसे पहले A को केंद्र मान कर A, B की लंबाई के आधे से अधिक की त्रिच्या लेकर रेखा खंड A, B के दोनों और एक एक चाप लगाईए ठीक इसी तरह B को केंद्र मान कर उसी त्रिच्या के एक एक चाप रेखा खंड A, B के दोनों और लगाईए जो पहले वाले दोनों चाप को क्रमशा P और Q पर प्रतिछेदित करेगा अब P, Q को मिलादें P, Q, A, B को M बिंदू पर प्रतिछेदित करेगी यही रेखा P, M, Q रेखा खंड A, B की अभीष्ट लंबार धक है चलिए सिद्धे करते हैं कि P, M, Q रेखा खंड A, B का लंबार धक है A और B को P तथा Q से मिलाकर A, B, A, Q, B, P और B, Q बनाईए अब P, A, Q और P, B, Q तिर्भुजों में A, B, B, B क्योंकि यह बराबर त्रिज्या की चाप है A, Q, B, Q क्योंकि यह भी बराबर त्रिज्या की चाप है P, Q बराबर P, Q यह दोनों में हैं इसलिए S, A, S समरूपता नियम के नुसार तिर्भुज P, A, Q सरवांगसम है तिर्भुज P, B, Q के इसलिए C, P, C, T द्वारा कोण A, P, M बराबर है कोण B, P, M के अब तिर्भुजो P, M, A और P, M, B में A, P, बराबर B, P, बराबर त्रिज्या के चाप P, M, बराबर P, M यह दोनों में हैं कोण A, P, M, बराबर कोण B, P, M जैसा की उपर सिद्ध हो चुका है इसलिए S, A, S समरूपता नियम के नुसार तिर्भुज P, M, A सर्वांसम है तिर्भुज P, M, B के इसलिए A, M, बराबर B, M और कोण P, M, A बराबर कोण P, M, B C, P, C, T के द्वारा रेखे क्योग मूं अभी ग्रहित का प्रेयोग करते हुए कोण P, M, A जमा कोण P, M, B बराबर 180 ग्री अथवा हम इसे ऐसे भी लिख सकते हैं कोण P, M, A बराबर कोण P, M, B बराबर नपेटिग्री इसलिए P, M जो P, M, Q है रेखाखंड A, B का लंबार धक है 60 अंश का कोण हम 30 अंश और 45 अंश के कोणों की रचना करना जानते हैं अब हम किसी दी गई किरण के प्रारंभिक बिंदू पर 60 अंश के कोण की रचना करना सीखेंगे एक किरण A, B है जिसका प्रारंभिक बिंदू A है हम एक ऐसी किरण A, C की रचना करना चाहते हैं जिससे कोण C, A, B बराबर 60 अंश हो रचना के चरण A को केंद्र मान कर किसी भी तरिज्या का एक वृत्त का चाप लगाए जो A, B को किसी बिंदू पर प्रतिछे दित करेगा माना कि वह बिंदू D है अब D को केंद्र मान कर पहले वाली ही तरिज्या का एक और चाप लगाए जो पहले वाले चाप को किसी बिंदू पर प्रतिछे दित करेगा माना कि वह बिंदू E है अगले चरण में E से होते हुए किरण AC खींचिये यही कौन CAB 60 अंश का अभीष्ट कौन है अब चलिए देखते हैं हम इस विधी से किस प्रकार 60 अंश का अभीष्ट कौन प्राप्त करते हैं DE को मिला दीजिये तब रजना के अनुसार AE बराबर AD बराबर DE है इसलिए तिर्भुज EAD एक संभाहु तिर्भुज है तिर्भुज EAD भी एक संभाहु तिर्भुज है क्यूंकि कौन CAB 60 अंश का है एक तिर्भुज की रचना दिये गए आधार एक आधार कौन तथा अन्य दो भुजाओं के योग की साहिता से तिर्भुज की रचना करना ABC कोई तिर्भुज है BC जिसमें आधार B एक आधार कौन और AB जमा AC तिर्भुज ABC की अन्य दो भुजाओं का योग है हमें तिर्भुज ABC की रचना करनी है रचना के चरण एक आधार BC खीचें और बिंदू B पर दिये गए कौन के बराबर एक कौन XBC बनाएं अगले चरण में किरण BX से AB जमा AC के बराबर एक रेखा खंड BD काटें अब DC को मिला दें और कौन BDC के बराबर एक कौन DCY बनाएं CY BX को प्रतिछेदित करेगी यही त्रिभुज ABC हमारा अभीष्ट त्रिभुज है आईए देखते हैं कि ABC किस प्रकार एक त्रिभुज है ACD त्रिभुज में कौन ACD बराबर कौन ADC रजना के अनुसार इसलिए AC बराबर AD तब AB बराबर BD घटा AD बराबर BD घटा AC या AB जमा AC बराबर BD हम जानते हैं कि त्रिभुज की दो भुजाओं का योग तीसरी भुजा से अधिक होता है इसलिए ABC एक त्रिभुज है दिये गए आधार एक आधार कौन तथा अन्य दो भुजाओं के अंतर की साहिता से त्रिभुज की रचना करना आधार BC आधार कौन B और दो भुजाओं का अंतर दिया गया है यहां हमारे पास दो स्थितिया है दो भुजाओं का अंतर या तो AB घटा AC होगा अधवा AC घटा AB होगा हमें तिर्भुज ABC बनाना है चलिए सबसे पहले पहली स्थिति का प्रयोग करते हुए तिर्भुज बनाते हैं जब AB बड़ा है AC से और AB घटा AC दिया हुआ है रचना के चरण सबसे पहले आधार BC खीचें और बिंदू B पर दिये गए कोण के बराबर एक कोण XBC बनाएं अब किरण BX से AB घटा AC के बराबर एक रेखा खंड BD काटें अगले चरण में DC को मिला दें और DC का लंबार्धक PQ कीचें इसे BX को एक बिंदू A पर प्रतिछे दित करने दें AC को मिला दें यही ABC हमारा अभीष्ट तिर्भुच है चलिए अब दूसरी स्थिति का प्रयोग करते हुए तिर्भुच बनाते हैं जिसमें AB छोटा है AC और AC घटा AB जो दिया गया है रचना के चरण सबसे पहले आधार BC खीचें और बिन्दू B पर दिये गए कोण के पराबर एक कोण XBC बनाएं अब किरण BX से AC घटा AB के बराबर एक रेखा खंड BD काटें अगले चरण में DC को मिला दें और DC का लंबार धक PQ खीचें PQ को BX को एक बिन्दू A पर प्रतिछे दित करने दें AC को मिला दें यही ABC हमारा अभीष्ट तिर्भुज है चलिए दिये गए परिमाप और दो आधार कोणों की साहिता से एक तिर्भुज की रचना करें माना की कोण B और कोण C दिये गए कोण है और BC जमा CA जमा AB परिमाप है हमें एक तिर्भुज ABC की रचना करनी है रचना के चरन सबसे पहले एक रेखा खंड XY कीचिए जो BC जमा CA जमा AB के बराबर हो अब कोण LXY और MYX की रचना कीजिए अब कोण LXY और कोण MYX को समद्वी भाजित कीजिए ये समद्वी भाजग एक दूसरे को बिंदू A पर प्रतिच्छे दित करेंगे अगला चरन AX और AY के लंबर्दकों BQ और RS की रचना करेंगे PQ XY को B पर तथा RX XY को C पर प्रतिच्छे दित करेंगे यही ABC अभीष्ट तिर्भुज है उधारन चलिए एक उधारन को देखते हैं जिसमें हम एक ऐसे तिर्भुज ABC की रचना करेंगे जिसमें कौन B बराबर 60 अंश कौन C बराबर 30 अंश और AB जमा BC जमा CA बराबर 15 सेंटिमीटर है रचना के चरन सबसे पहले हम एक रेखा खन्ड P Q बराबर 15 सेंटिमीटर खीचेंगे जो AB जमा BC जमा CA के बराबर होगा अब P बिन्दू पर 60 अंश का कौन और Q बिन्दू पर 30 अंश का कौन बनाईगे इन कौनों को सम्दी भाजित कीजिए इनके सम्दी भाजक एक दूसरे को बिन्दू A पर प्रतिछे दित करेंगे अब लंबार्दकों AB और AQ की रचना कीजिए जो P Q को क्रमशा B और C पर प्रतिछे दित करेंगे अब AB तथा AC को मिला दीजिए यही ABC अभीष्ट तिर्फच है क्या आप जानते हैं जियोमेट्री शब्द ग्रीक शब्द जियो जिसका तातपर है प्रित्वी तथा मेट्रिया जिसका तातपर है मापना से बना है अंक गनित के साथ साथ रेखा गनित भी पूर्व आधोनिक गनित के दो क्षित्रों में से एक थी प्राजीन मिस्रवासियों ने 3000 इसापूर्व पहले रेखा गणित का प्रयोग किया था उनके बहुत सारे सूत्रों में से वृत्तिका लगभग सही छेत्रफल निकालने का सूत्र भी था अपने अद्भूत रेखा गणितिये कारियों के कारण रेखा गणित का पिता प्राया 300 इसा पूर्व के मिस्र के युकलिक नाम के गणितग्य को गहा जाता है उसके किये गए कारियों में इतने प्रभावी तत्व थे जो बीस्वी शताब्दी के आरंभ तक उन गणित की किताबों में रहे जिनका प्रयोग पढ़ाने के लिए किया जाता था यदि A, B जमा A, C, B, C से कम या बराबर है तो किसी भी तिर्भुज की रचना संभव नहीं है सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संग्षेप में दोराएं दिये गए कौन को समद्री भाजित करना दिये गए रेका खंड के लंबार्धक की रचना करना दिये गए कौन की रचना करना दिये गए आधार एक आधार कौन तथा अन्य दो भुजाओं के योग की सहयता से तिर्भुज की रचना करना दिये गए आधार एक आधार कोण तथा अन्य दो भुजाओं के अंतर की सहयता से तिर्भुच की रचना करना दिये गए परिमाप और दो आधार कोणों की सहयता से एक तिर्भुच की रचना करना